Hello everyone, welcome to VIDYA-NEER CLASSES. I hope आप सब बच्चों की प्रिपरेशंस अच्छी चल रही होगी एंड आपको ये एमसीक्यू सीरीज़ भी हेल्पफुल लग रही होगी अपने प्रिपरेशंस में। तो हमने लास्ट पढ़ा था अपना क्या, क्रॉप्स ऑफ इंडिया पढ़ लिया, तो आज हम स्टार्ट करेंगे क्लाइमेट ऑफ इंडिया। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं सेशन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या रहेगा, that is 741, which areas of India receive rainfall from north east monsoon. Okay, आपको बताने की कौन से एरियाज ऑफ इंडिया हैं जो नॉर्थ ईस्ट मानसून से जहाँ पर रेनफॉल होती है। ऑप्शन देख लेते हैं। Option A Tamil Nadu coast, option B Gujarat coast, option C, uh, southern Andhra Pradesh, या फिर option D that is south eastern, south east Karnataka. तो क्या आंसर रहेगा इसका, क्या आंसर रहेगा इसका? ऑप्शन देख लेते हैं। फर्स्ट की कोड क्या दिया है इधर given, A first is A B C D, second A C D, third is B C D and fourth is A B C. तो इनमें से देख लेते हैं कौन कौन से, अ, इंडिया जैसे एरियाज हैं जो रिसीव करते हैं रेनफॉल। एक तो हो गया तमिलनाडु कोस्ट, एक हो गया सदर्न आंध्र प्रदेश और एक हो गया south east Karnataka. So the answer will be option second, that is A C D. Okay, तो बात करते हैं हम नॉर्थ ईस्ट मानसून की। जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है इसको बेसिकली, अ, रिट्रीटिंग मानसून भी बोला जाता है। तो क्या बोला जाता है इसको? रिट्रीटिंग, रिट्रीटिंग मानसून भी बोला जाता है। ओके, तो ये बेसिकली, अ, अक्टूबर टू दिसंबर वाले टाइम पे ये होता है। ओके, तो it basically occurs from, occurs from October to, October to November. Okay, तो ये जो कौन-कौन से एरियाज को इफेक्ट करे, अगर आप, अगर आप, अ, एक बार ये इमेज देखोगे तो आपको मे बी आइडिया हो जाएगा कि ये मैंने मैप पे लाया, मैप लाया हुआ है। एंड अगर आप डायरेक्शंस देखो विंड्स की, एक तो होता है साउथ वेस्ट मानसून से जहाँ बारिशें होती हैं एंड एक होता है नॉर्थ ईस्ट मानसून। तो दोनों की डायरेक्शंस अगर आप देखोगे विंड्स की, एक बार मैं जूम कर देती हूँ। ओके, दोनों की विंड्स की डायरेक्शन देखोगे so that will be opposite, right. ये यहाँ से यहाँ की तरफ मूव कर रहा है एंड जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है that is coming in opposite direction, right. जो नॉर्थ ईस्ट मानसून है ये बेसिकली ऑकर्स, अ, मतलब कब होता है ये, जो कोल्ड विंड्स है ना, जो कोल्ड विंड्स है Himalayas and Indo Gangetic plains की जो है वो यहाँ से मूव करते हुए, यहाँ से मूव करते हुए दे बेसिकली ये क्या करते हैं, ये क्या करते हैं, it moves towards, towards Indian Ocean. और जैसे जिस टाइम पे ये उस तरफ जा रही होती हैं, इंडियन ओशन के टुवर्ड्स जा रही होती हैं, तो उस टाइम क्या करती हैं ये, मैं आपको ये थोड़ा लेमैन लैंग्वेज में इस बता रही हूँ, ओके। इसमें क्योंकि अगर आप, अ, क्लाइमेट में अगर आप एक्सटेंसिवली पढ़ोगे ना तो उसमें और भी बड़ी सारी चीज़ें हैं, बट ताकि आपको थोड़ा ईजिली समझ आए, क्योंकि जेकेएसएसबी के इतने डीपली क्वेश्चंस नहीं पूछते हैं, ओके। वो मेजोरिटी में थोड़ा सा हल्का हल्का सा ऊपर ऊपर से क्वेश्चंस, अभी भी क्वे-, अ, कुछ पेपर्स में बड़ा डीपली क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बट क्लाइमेट पे क्लाइमेट में थोड़ा सा थोड़ा सा आपको थोड़ा थोड़ा हर चीज़ों का आइडिया होना चाहिए, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा आपको लेमैन लैंग्वेज में ये बता रही हूँ। अच्छा, तो क्या बोल रही थी मैं कि क्या मूव करती हैं ये जो, जो ये विंड्स हैं, ये कौन से डायरेक्शन में मूव करती हैं? टुवर्ड्स इंडियन ओशन है। कहाँ से आती हैं ये? The cold winds blow from Himalayas and Indo Gangetic plain towards Indian Ocean. और जैसे ये वहाँ पर मूव करती हैं तो they basically pick up moisture from Bay of Bengal से ये मॉइस्चर उठाती हैं। एंड उसके बाद क्या होता है, they deposit over along side. Okay, तो यहाँ पर क्या आता है, इन एरियाज में क्या आते हैं, इन एरियाज में क्या होती है, इनकी वजह, इसकी वजह से बारिशें होती हैं। तो कौन कौन से एरियाज आगे जिससे नॉर्थ ईस्ट मानसून जहाँ पर जो प्राइमरली इफेक्ट करता है वो eastern, eastern coast of India को इफेक्ट करता है। तो उसमें एरियाज आगे तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कुछ parts of Kerala, south Telangana and कुछ पार्ट्स ऑफ कर्नाटका। तो मैंने ऑप्शन में क्या क्या बताया आपको, एक तो बताया Tamil Nadu, southern Andhra Pradesh, right, south east Karnataka, कुछ parts of Kerala and Telangana. Okay, जिससे क्या है, जिससे क्या है, किससे इफेक्ट हो रहा है ये, नॉर्थ ईस्ट मानसून से ये वाले एरियाज इफेक्ट होते हैं। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अच्छा, और इनकी डायरेक्शन मैंने बताया ना कि इनकी जो डायरेक्शन होती है that is reverse from the south west monsoon, तो इनकी ऑपोजिट इसकी डायरेक्शन होती है। एंड ये वाले एरियाज में ये क्या है, ईस्टर्न कोस्टल एरियाज में ये क्या करती है, बारिशें लाती हैं। ठीक है, लगी समझ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 742, Which of the following group of districts are correctly arranged in descending order as per the amount of monsoon rainfall they receive? Okay, तो आपको बताना है डिसेंडिंग ऑर्डर में, मतलब सबसे लार्जेस्ट टू स्मॉलेस्ट, आपको बताना है कि ये amount of, amount of monsoon rainfall they receive. देख लेते हैं एक बार। A Dholpur, B sorry A Dholpur, Rajsamand, Jalore, B Bhilwara, Baran, Sikar, C Rajsamand, Jalore, Dholpur या डी पाली, जयपुर, भरतपुर। क्या आंसर रहेगा इसका 742 का? सो, इसका आंसर रहेगा that is Dholpur, Rajsamand and Jalore. Okay, जो धौलपुर है ये बेसिकली ईस्टर्न पार्ट में लाई करता है राजस्थान के, तो ये इससे क्या होता है कि it receives higher monsoon rainfall. And जो जालोर है ये basically it is located in, it is located in, it is located in arid zone. तो इसमें क्या होता है कि इसमें इसकी यहाँ पर बारिशें यहाँ पर कम होती हैं या ज़्यादा होती हैं, एंड राजसमंद में is moderate. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। 743, According to the Köppen's climatic classifications of India, Great Northern Plains are represented by. Okay, आपको बताना है कि कॉपेन क्लासिफिकेशन जो है, क्लाइमेट क्लासिफिकेशन है ऑफ इंडिया की, उसमें ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स किसके अंडर आते हैं। जो कॉपेन्स क्लासिफिकेशन है इसमें बेसिकली वेरियस, uh, uh, कैरेक्टरिस्टिक्स लेकर ऑफ एरियाज को और बड़े सारे क्राइटेरिया सेट करके उसके अकॉर्डिंगली क्या होता है, उस एरिया की क्लाइमेटिक कंडीशंस को, कंडीशंस को क्या किया जाता है, लेवल किया जाता है या रिप्रेजेंट किया जाता है किसी कोड से जो वो यूज़ करते हैं। चलते हैं, बात करते हैं ऑप्शंस की। A C W G climate, B A W climate, C A M W climate या फिर D more than one of the above.
Okay, तो क्या आंसर रहेगा इसका? ऑप्शन देख लिए हमने, C W G, A W, A M W climate, D more than one of the above. तो क्या रहेगा इसका answer? Great northern plains of India कौन से क्लाइमेटिक ये कोपन क्लासिफिकेशन के अंडर आता है? तो इसका आंसर रहेगा that is C W G climate. क्या रहेगा? C W G climate. And C W G climate जो है that basically represent, that basically represent monsoon type with dry winters type climate. Okay, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है? Monsoon, monsoon type, monsoon type with, with dry winters. Okay, तो ये जो हर ये क्लासिफिकेशन है इसका सबका अपना अपना एक मतलब है। ओके, ए डब्ल्यू का अपना मतलब है, ए एम डब्ल्यू का अपना कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, अपना उसका टाइप ऑफ क्लाइमेट है। ओके, तो इसमें क्या होता है बेसिकली जो समर टेम्परेचर होता है ये 40 डिग्री तक पहुंच जाता है एंड जो विंटर टेम्परेचर है that goes up below, that goes up to 27। तो यहाँ पर विंटर्स जो है वो भी ठंडी रहती है एंड जो समर्स हैं that also goes to that goes up to 40 degree Celsius, that means that is, that is, is, is hot temperature, right. 744 question पढ़ते हैं। According to meteorology 51% or more deficiency of rainfall from the normal rainfall is called dash drought. Okay, तो मीटियोरोलॉजी ने जो डिफाइन किया हुआ है 51% या मोर उससे ज़्यादा अगर डेफिशिएंसी हो रेनफॉल की तो उसको क्या बोला जाता है, किस टाइप का ड्रॉट बोला जाता है? ड्रॉट मीन सूखा है ना, तो वो किस टाइप का बोला जाता है? A no, B is normal, C severe, D moderate. तो क्या आंसर रहेगा 744 का? So that will be, that will be severe. Okay, तो उसको बोला जाता है सिवियर ड्रॉट। अगर 25% से 50% के अंडर हो, 25 से 50% के अंडर अंडर हो तो उसको क्या बोला जाता है? उसको मॉडरेट, मॉडरेट ड्रॉट बोला जाएगा, राइट। अगर उसको, अगर it will be less than 25%, less than 25% तो उसको क्या बोला जाएगा? उसको बोला जाएगा नॉर्मल ड्रॉट। ओके, उसको क्या बोला जाएगा? नॉर्मल ड्रॉट बोला जाएगा। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 745, What causes rainfall in the coastal areas of Tamil Nadu in the beginning of winters? Okay, तो क्या आंसर रहेगा इसका? कौन सा कॉज करता है rainfall in coastal areas in the beginning of winters? देख लेते हैं एक बार options. Option A north eastern monsoon, B local air circulation, C temperate cyclones या D more than one of the above. अभी मैंने इसका आंसर बताया कि कोस्टल एरियाज ऑफ तमिलनाडु जो हैं उस पर कौन सा टाइप ऑफ मानसून जो रहेगा, क्या कॉज करते हैं वहां पर रेनफॉल। तो क्या आंसर रहेगा इसका 745 का? इसका आंसर रहेगा नॉर्थ ईस्टर्न मानसून। अभी मैंने बताया आपको नॉर्थ ईस्ट मानसून की विंड्स क्या है, यहाँ से यहाँ मूव कर रही है towards Indian Ocean and Bay of Bengal से क्या है बे ऑफ बंगाल से they do what? Bay of Bengal से they carry moisture and they वहाँ पर क्या करती हैं, they they deposit it over the region along. तो क्या है, तमिलनाडु में जो बिगनिंग ऑफ विंटर्स में रेनफॉल होता है that causes due to north eastern north eastern monsoon. Okay, and कब होता है ये? That around October to December. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 746, in which state of India the rain caused by lightning storm is called cherry blossoms? Okay, बड़े सारे मानसून जो होते हैं जैसे north east monsoon, south east monsoon, तो ये जो जिस जिस स्टेट्स में जो फर्स्ट रेनफॉल होती है उनको नाम भी दिए गए हैं। तो देख लेते हैं एक बार चेरी ब्लॉसम किसको बोला जाता है। Option A Gujarat, B Meghalaya, C Uttarakhand, D Karnataka. 746 का क्या आंसर रहेगा? क्या आंसर रहेगा इसका? गुजरात, मेघालय, उत्तराखंड, कर्नाटका में से क्या आंसर रहेगा? चेरी ब्लॉसम किसको बोला जाता है? इंडिया कौन सी रेन है? तो ये बोला जाता है कहाँ पर? 746 का आंसर रहेगा that is Karnataka. Okay, तो rain cause by lightning storm is called cherry cherry blossoms in Karnataka and इसको कॉफी शॉवर्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है इसको? It is also called coffee showers here. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 747। अच्छा, ये कॉफी शॉवर्स पढ़ लिया हमने, कहाँ पर होता है? कर्नाटका में। तो mango showers are common in, mango showers कहाँ पर कॉमन है? A Uttar Pradesh, B Kerala, C Maharashtra या डी वेस्ट बंगाल। ओके, तो ये मैंगो शॉवर्स भी क्या है? These are also pre monsoon showers, right? ये क्या है? These are pre monsoon showers. Okay, and ये कहाँ पर है? क्या नाम कहाँ पर होता है ये? कहाँ पर कॉमन है ये? It is common in Kerala. Okay, तो केरला में क्या होता है? मैंगो शॉवर्स होता है। एंड ये basically they are common in, अगर केरला भी है, केरला कर्नाटका में भी है। एंड ये बेसिकली हेल्प करता है uh, जो मैंगोज है, मैंगो मैंगोज की राइपनिंग के लिए। ओके, इसके बाद क्या होता है? मैंगोज के पकने के लिए ये हेल्प करता है। एंड ये occur, it occurs at the end of summer season. Okay, so इसको क्या एप्पल रेन्स भी बोला जाता है, राइट? समझ आ गया? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 748। Which of the following local winds help in the ripening of mangoes? अभी मैंने इसका आंसर बता दिया कि मैंगोज के पकने के लिए कौन सी है लोकल विंड्स है जो हेल्प करती हैं, कौन से लाइक शॉवर्स हैं, कौन सी बारिशें हैं प्री मानसून शॉवर्स जो हेल्प करते हैं। A nor'westers, B mango shower, C loo, D blossom shower. तो क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा that is mango shower. Okay, लगे समझ? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
अच्छा ब्लॉसम शॉवर्स तो मैंने आपको बता दिया क्या होते हैं। अब आप मुझे बताओगे, लू के बारे में भी आपको पता है, आप मुझे बताओगे कि नॉर्वेस्टर्स क्या होती हैं, आप मुझे बताओगे कि ये नॉर्वेस्टर्स क्या हैं, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 749, 749 के पूछ रहे हैं, which of the following states first receives the rain from the south west monsoon. Okay, तो कौन सी स्टेट्स हैं जो फर्स्ट रिसीव करती हैं क्या rain from the south west monsoon? देख लेते हैं, A West Bengal, B Kerala, C Rajasthan या डी हिमाचल प्रदेश। तो क्या आंसर रहेगा इसका 749 का? इसका आंसर रहेगा, इसका आंसर रहेगा केरला। ओके, अगर आप आपने इमेज पहले मैंने आपको दिखाई थी जिसमें क्या है, north east, north east monsoon के बारे में हमने पढ़ लिया, साउथ वेस्ट मानसून के बारे में भी बताती हूँ मैं। साउथ वेस्ट मानसून का देख लेते हैं एक बार। ओके, तो साउथ वेस्ट मानसून आप देख रहे हो वो कहाँ से आ रहे हैं, अरेबियन सी से। तो ये यहाँ की डायरेक्शन है किसकी, साउथ वेस्ट मानसून की, राइट। एंड कब से, सबसे पहले कहाँ पर होगा, it will happen in, it will happen in Kerala. Kerala में सबसे पहले क्या होगी, बारिश होगी। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये आ गया वेस्टर्न घाट्स आगे एंड इससे टकराकर यहाँ पर बारिश होती है, कहाँ से, साउथ वेस्ट मानसून से। ओके, तो सबसे पहले कहाँ पर होगी, केरला में होगी, ठीक है। वेस्ट बंगाल में नहीं होगी, राजस्थान भी नहीं होगी, हिमाचल प्रदेश में भी नहीं होगी, ऊपर आगे आ रही है। तो सबसे पहले कहाँ पर होगी, that will be, that will be Kerala. Okay, जो वेस्टर्न घाट्स ऑफ केरला हैं, जो मतलब कोस्टल स्टेट ऑफ इंडिया, तो ये क्या करते हैं, basically it is first to see the rainfall from monsoon. And वो कहाँ से विंड्स आती हैं, that winds come from Arabian Sea. चलते हैं 750 question. Most part of India receives rainfall from, जो मैक्सिमम पार्ट ऑफ इंडिया जो है, जो रेनफॉल है वो कौन से टाइम पे रेनफॉल्स होते हैं यहाँ पर इंडिया में? A March to June, B June to September, C August to November या फिर डी नवंबर टू फेब्रवरी। तो क्या आंसर रहेगा इसका 750 का? सो, इसका आंसर रहेगा that is June to, June to September, right. तो जून टू सितंबर के बीच में है जो इंडिया है, most part of the areas जो इंडिया के हैं वो क्या करते हैं, that receives rainfall June to September के बीच में। ओके, तो ये बेसिकली जो है, जो मेजोरिटी ऑफ रेनफॉल है that comes from south west monsoon. Okay, तो it receives most rainfall, rainfall from south west, south west monsoon. Okay, तो साउथ वेस्ट मानसून का पीरियड भी क्या रहता है, that comes from June to September. क्या है ये, जून टू सितंबर।
और साथ में जो क्या है, the south west monsoon are basically basically they gain bearing seasonal winds that flow from Arabian Sea towards Indian mainland in south west direction. Okay, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 751, identify the states from following which are related to pre monsoon showers nor'westers. Okay, nor'westers का भी मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा। नॉर्वेस्टर्स जो प्री मानसून शॉवर है, एक तो हमने ब्लॉसम शॉवर पढ़ लिया, चेरी ब्लॉसम पढ़ लिया, कॉफ़ी शॉवर्स पढ़ लिया, उसके बाद मैंगो शॉवर्स के बारे में पढ़ लिया। अब एक बात कर रहे थे हम नॉर्वेस्टर्स के बारे में, राइट। नॉर्वेस्टर्स भी क्या है, these are also pre monsoon shower. तो ये कहाँ से, they are related to which states? Option A Kerala Karnataka, B West Bengal and Assam, C Gujarat and Maharashtra, या फिर D that is Rajasthan and Punjab. तो क्या आंसर रहेगा 751 का? So they are related to which states? They are related to West Bengal and West Bengal and West Bengal and Assam. Okay, जो नॉन नॉर्वेस्टर्स हैं that are pre monsoon showers, and ये किस टाइम पर चल, किस टाइम पर होते हैं? That occurs around March to May. Okay, and ये basically they are helpful for, they are helpful for the growth of, for the growing of कौन से crops? Rice, jute and tea. Okay, तो ये बेसिकली जो ये स्टॉर्म्स है they are also referred as Bardoli Cheera. They are also referred as, they are also referred as Bardoli, Bardoli Cheera. Okay, so these storms are also referred to as Bardoli Cheera. C H C H H E E R H A. Okay, इनको ये भी बोला जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 752, Uttar Pradesh climate can be referred as, जो यूपी का क्लाइमेट है उसको क्या बोला जा सकता है? A humid sub tropical climate, B temperate climate, C dry climate, या फिर D that is tropical wet climate. क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट। ओके, तो उत्तर प्रदेश का क्लाइमेट है इसको रेफर किया जा सकता है as, as humid sub tropical climate. यहाँ पर क्या रहता है बेसिकली, यहाँ पर रहता है हाई टेम्परेचर, गर्मी ज़्यादा होगी यहाँ पर, ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 753, according to Koppen's classification scheme which type of climate is denoted by C W G, C W G in India? तो क्या बोला जाएगा सी डब्ल्यू जी को? कौन सा, कौन सा टाइप ऑफ क्लाइमेट है? सो ए इज मानसून, ये मानसून है, monsoon with dry winter, B semi arid steppe climate, C polar type, या D monsoon with dry summer. क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा monsoon, monsoon with dry, monsoon with dry winters. अभी मैंने इससे पहले भी एक बार, अ, कोपेन क्लासिफिकेशन पे क्वेश्चन मैंने अभी आपको करवाया, तो किस पे था वो? ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स, राइट। तो ग्रेट नॉर्दर्न प्लेन्स जो है वो किसके अंडर आते हैं? That comes under C W G climate. क्या है? Monsoon type with dry winters. अगर आप ये मैप देखो, ये मैप मैंने इसके साथ अटैच किया है, अगर आप ये मैप देखोगे तो इसमें सारी स्टेट्स एंड सारे एरियाज को क्या किया गया है, क्लासीफाई किया गया है अलग अलग टाइप ऑफ क्लाइमेट्स में। तो अगर आप सी डब्ल्यू जी देखोगे तो सी डब्ल्यू जी किसमें है? सी डब्ल्यू जी में कौन सा पार्ट लाई कर रहा है? That lies in Great Northern Plains. तो ये सारा एरिया है that comes under Great Northern Plains. तो ये सारा एरिया क्या है? That comes under C W G category. Okay, and बाकी वैसे ही बाकी को भी क्या किया गया है? बाइफर्केट करा गया है। एक बार इसको मैप को भी देख लेना, आपको पता चल जाएगा, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 754। Which of the following parts of India receives the first monsoon in summer? Okay, आपको बताना है कि कौन सा एरिया है जो रिसीव करता है फर्स्ट मानसून इन समर। देख लो एक बार, A Himalayas, B Meghalaya plateau, C Western Ghats या फिर D that is Eastern Ghats. तो क्या आंसर रहेगा इसका? क्या आंसर रहेगा 754 का? तो इसका आंसर रहेगा वेस्टर्न घाट्स, राइट। मैंने आपको बताया था ना जो साउथ वेस्ट मानसून का फर्स्ट जो रेनफॉल होती है वो कहाँ पर होती है? That comes in Kerala, right. And south west monsoon जो पीरियड भी क्या रहता है, it remains from June to June to September. And ये कहाँ पर होता है सबसे पहले जो फर्स्ट मानसून होता है समर वाला, वो कहाँ पर होगा फिर? That means it comes in Western Ghats. Okay, अभी मैंने आपको बताया कि जो इंडिया की, अ, इंडिया में जो रेनफॉल होती है that comes under two monsoons, two monsoon season and two monsoon, right. एक तो आ गया अपना साउथ वेस्ट मानसून के थ्रू होती है बारिशें, एक तो होती है नॉर्थ ईस्ट मानसून के थ्रू, राइट। तो साउथ वेस्ट मानसून का मैंने बताया July to September, okay, so it first hits the state of Kerala. And दूसरा क्या है, नॉर्थ ईस्ट मानसून। तो ये क्या है, ये कहाँ पर है अपने ईस्टर्न घाट्स वाले एरिया में, ये क्या होती है यहाँ पर नॉर्थ ईस्ट मानसून। और बेसिकली जो अगर आप, आ, मैप अगर आप देखोगे तो उसमें जो नॉर्थ ईस्ट, जो वेस्टर्न और ईस्टर्न घाट्स के बीच डेक्कन प्लेट्यू है ना, ये सबसे कम रेनफॉल होती है दोनों मानसून में। इसमें सबसे कम रेनफॉल कहाँ पर होती है अपने डेक्कन प्लेट्यू वाले एरिया में। Okay, it receives less rainfall from both monsoons. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 755। The seasonal reversal in the wind direction during the year is known as, okay, the seasonal reversion in wind direction जो होती है ड्यूरिंग द ईयर, इसको क्या बोला जाता है? ऑप्शन देख लेते हैं एक बार। Option A monsoon, B weather, C atmosphere या डी क्लाइमेट। तो सीजनल रिवर्सल विंड्स जो हैं इनको क्या बोला जाता है? इनको बोला जाता है मॉनसून। क्या बोला जाता है इनको? इनको बोला जाता है मॉनसून।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में 756 Which part of India receives rainfall from both the south west and north west monsoons? तो कौन सा एरिया है जो रिसीव करता है रेनफॉल दोनों से, दोनों मानसून से, साउथ वेस्ट मानसून से भी या नॉर्थ वेस्ट मानसून से भी? A is Tamil Nadu, B Odisha, C Lakshadweep islands या D Andaman and Nicobar island. तो क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा, इसका आंसर क्या रहेगा? इसका आंसर रहेगा Andaman and Nicobar island. So these islands receive rainfall from both south west और नॉर्थ वेस्ट मानसून्स। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 757, the paddy fields of India are located in the areas of annual rainfall. Okay, तो पैडी फील्ड्स ऑफ इंडिया जो हैं कहाँ पर लोकेटेड हैं, जहाँ पर रेनफॉल कितनी होती है? ऑप्शन देख लेते हैं, ए 120 सेंटीमीटर, बी 140 सेंटीमीटर या फिर सी 100 सेंटीमीटर, डी इज 80 सेंटीमीटर। तो क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा 100 centimetre. Okay, 100 centimetre of areas of rainfall is required for the paddy fields of India. Okay, so ये वहाँ पर ही क्या होती हैं, वहाँ पर ही उगती हैं। ओके, जो पैडी फील्ड्स हैं ये basically they are very important crop of Punjab and Haryana. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 758। The northern, uh, the northeastern hills that block the southwest monsoon winds, southwest west monsoon winds and cause heavy rains in Assam are, okay, तो कौन से नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स हैं जो ब्लॉक करती हैं साउथ वेस्ट मानसून विंड्स को और कॉज करती हैं क्या? Heavy rainfalls in, heavy rainfalls in Assam. देखते हैं एक बार। A Arakan Yoma and Pegu Yoma, B Garo Khasi and Jaintia hills, C Barail and Patkai hills और D is Khasi and Pegu Yoma. क्या आंसर रहेगा इसका? क्या आंसर रहेगा इसका? क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा, इसका आंसर रहेगा that is Garo Khasi and Jaintia hills. Okay, तो जो मैं आपको पेनिनसुलर प्लेट्यू या I guess physiographic divisions में ही हमने ये पढ़ा था गैरो खासी जंतिया हिल्स के बारे में, तो वो क्या करती हैं, वो बेसिकली ब्लॉक करती है साउथ वेस्ट मानसून विंड्स को और उसी की वजह से क्या होती है, असम में क्या होती है, भारी बारिशें होती हैं। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे 759। The reason for Rajasthan being deficient in rainfall is, okay, जो क्या रीजन है कि राजस्थान क्या है डेफिशिएंट ऑफ रेनफॉल है, वहां पर बारिशें कम होती हैं। ए देख लेते हैं, the monsoon fail to reach this area, B it is too hot, C there is no water available and thus the winds remain dry, या फिर D the winds do not come across any barrier and cause to cause necessary uplift to be cooled. Okay, क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा D, the winds do not come across any barrier to cause necessary uplift to be cooled. Okay, तो अगर आपने अभी तक अगर आपने सब ध्यान से सुना होगा तो आपको एक आइडिया हो जाएगा। जैसे मैंने जो भी चीज़ें बोली कि केरला में बारिशें हो रही है। तो मैंने क्या बोला सबसे पहले कि वो वेस्टर्न घाट से पहाड़ों से टकरा के वहाँ पर क्या होती है, बारिशें होती है। एंड ईस्टर्न घाट्स में भी वही होता है, ईस्टर्न घाट्स में से ईस्टर्न घाट्स के पहाड़ों पर टकरा के वहाँ पर उस टाइम ईस्ट कोस्ट में बारिशें होती हैं, राइट। तो यहाँ पर क्या है कि जो राजस्थान की बात की जा रही है तो इनके यहाँ पर कोई मेजर बैरियर नहीं है, जिससे क्या होता है कि जो हवा है वो अपलिफ्ट होती है और कूल होने के बाद वहाँ पर बारिश होती है, राइट। यहाँ पर जो बेसिकली अरावली रेंज है देर रन पैरेलल, ओके। तो फिर क्या है, इसके सामने कोई बैरियर नहीं है, तो उसकी वजह से क्या है कि यहाँ पर it is deficient in deficient in rainfall. Last question of the session, which of the following does not have an influence over the climate in India? Okay, तो कौन सी चीज़ है जिससे जो हमारे क्लाइमेट ऑफ इंडिया पे कोई इफेक्ट नहीं होता? A monsoons, B ocean currents, C nearness to equator, या फिर D presence of Indian Ocean. तो क्या आंसर रहेगा इसका? क्या आंसर रहेगा इसका? इसका आंसर रहेगा ओशियन, ओशियन करंट्स। ओके, तो ओशियन करंट्स की वजह से हमारे यहाँ पर कोई मेजर मेजर इफेक्ट नहीं होता है हमारे किस पे, क्लाइमेट ऑफ इंडिया पे। ठीक है, तो आई होप आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा एंड फ्रूटफुल लगेगा आपको अपनी प्रिपरेशंस में। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, राइट। तो ये मैंने क्वेश्चंस में मेजॉरिटी ऑफ चीज़ें आपको समझा दी हैं, बट आपको खुद जाके भी प्रिपरेशन करनी है, right. Self study is very important. आप सिर्फ इन बीस क्वेश्चंस पे रिलाई नहीं कर सकते। मैंने फिर भी आपको मैक्सिमम चीज़ें बता दी हैं ताकि आपको एक बेसिक आइडिया हो जाए कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, राइट। तो आपको घर जाके और इसमें एमसीक्यू सॉल्व करो, अगर कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट करके पूछो, राइट। तो thank you then, bye bye and take care.